अज हम बात करेंगे कुछ special form of integration के बारे में कि जो special forms होते हैं integration के वो क्या होते हैं उनको किस प्रकार से solve करा जाता है आज हम लोग वो सीखने वाले लेकिन उससे पहले हमने कुछ basic formula का knowledge होना चाहिए तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं हम लोग सबसे पहले जितने भी formula हैं तिन बीटीस से बारे में इसको सबसे पहले हम लोग discuss करेंगे उसके बाद जो हम लोग उन have questions को जानेगी काने व हम लोग स सबसे बारे में का जाता है तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं वह हम लोग जानेंगे, उसके बाद उसको solve कैसे करा जाता है, उसको हम लोग क्या करेंगे, सीखेंगे, यानि जो chapter हम लोग करेंगे, जो topic हम लोग deal करेंगे, यह हम लोग 4 steps में करेंगे, तो सबसे पहला step है कि formula को एक बार आपने अच्छे तरगे से पढ़ना है, आपने अच x square plus a square, तो जब भी आप इसको integrate करोगे, आपको मिलेगा 1 upon a tan inverse x upon a, यह आपने याद रखना है, ठीक है, चलिए, तो पहला हो गया, second formula के अगर बात करा जाए, तो जो second formula है, that is, dx upon x square minus a square, ध्यान समझेगा, dx upon x square minus a square, तो जब भी इसको लोग integrate करेंगे, तो हमको मिलेगा, that is, 1 upon 2a, 1 upon 2a log x minus a upon x plus a, यह आपको याद रखना है, ठीक है, तिसरा जो format है आपका, that is, dx upon a square minus x square, dx upon a square minus x square, जब भी आप इसको integrate करोगे, तो आपको मिलेगा, 1 by 2a, 1 by 2a log a plus x, और a minus x, फिर से, 1 by 2a log a plus x upon a minus x, आपको मिलेगा, ठीक है, next form पढ़ा जाए, तो यह जो format है आपका, that is, dx upon under root a square minus x square, जब भी आप इसको integrate करोगे, तो आपको मिलेगा, sin inverse x by a, आपको यह format मिलेगा, ठीक है, अच्छा, उसके बाद देखा जाए, तो यहाँ पे है, that is, dx upon under root, dx upon under root a square plus x square, जब भी इसको integrate करेंगे, तो हमको मिलेगा, that is, log x plus under root x square plus a square, और c तो आपने सब में लगाना ही है, c तो compulsory है, क्यों, तो कि हम लोग indifferent integration कर रहे है, ठीक है, अच्छा, उसके बाद आपने याद रखना है, यह formula number 6, that is, dx upon under root x square minus a square, जब भी आप इसको integrate करोगे, तो आपको मिलेगा, log x plus under root x square minus a square, यह आपको मिलेगा, ठीक है, फिर हम लोग ब जब भी आप इसको integrate करोगे, तो आपको मिलेगा, x by 2, आप इसको x by 2 पढ़ सकतो, x by 2, under root a square minus x square, plus a square by 2, sin inverse x upon a, और c तो आपने बोलना ही बोलना है, ठीक है, यह हो गया, अच्छा, उसके बाद आपने 8 number याद रखना है, that is, आपने जो है, integrate करना है, किसको integrate करना है, that is, under root a square plus x square हो क्या करना है, integrate करना है, तो आपको मिलेगा, x by 2, ठीक है, x by 2 times, under root a square plus x square, फिर plus है यहाँ पे आपका, फिर a square upon 2, फिर log में यह पूरा portion, यह लोग x plus under root a square plus x square, यह आपने ध्यान रखना है, ठीक है, अच्छा, point number 9 की अगर बात करा जाए, यानि formula number 9 की बात करा जाए तो यहाँ पे आपने integrate करना है, that is, under root x square minus a square का आपने क्या करना है, integrate करना है, जब आप इसको integrate करोगे तो आपको मिलेगा, x by 2, under root x square minus a square, ठीक है, फिर minus a square by 2, log x plus under root x square plus a square, यह आपको मिलेगा, ठीक है, अब दीक है, अब दो बाते आपके मन में आ सकती है, कि यह formula कैसे आए और दुसरी बात कि इन formula को याद कैसे करा जाएगा, तो पहला प्रस्न का उत्तर यह होगा, कि यह formula जो है, इनको derive हम लोग कैसे करेंगे, तो हम लोग एक method पढ़ेंगे, जिसका नाम है partial fraction, यानि partial fraction method के तुरू हम लोग सारी formula को proof कर सकते हैं, पहला में आपका answer मिलेगे, हमने यह formula सारे याद हो जाएंगे, ठीक है, अच्छा, यह तो हमने formula लिख लिए, अब हम लोग कुछ rules समझते हैं, कुछ basic rules हम लोग उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, चलिए, सबसे पहले आपने क्या करना है, कुछ basic rules जो है, वो आपने follow करना है, ठीक है, सबसे पहला जो आपका rule है, that is, remove the coefficient of x square, सबसे पहला जो है, आपने coefficient को remove करना है, ठीक है, किसका coefficient remove करना है, अपने, तो जो भी x square है, उसके coefficient को remove करना है, सबसे पहला का आपने यह करना है, ठीक है, that is, remove the coefficient of x square, सबसे पहला का आपने यह करना है, ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, try to complete the square आपने जो है कोसिस करना है कि वह square form पे आ जाए ठीक है second step आपने यह करना है यानि try to complete the square आपने second यह form आपने apply करना है try to complete square ठीक है क्या है आपने formula का use करना है अपने और आपका result आ यह तरह से आपको आ आप तीन स्टेप अगर आप फॉलो करते हो तो आपका चुह है अच्छे तरीके से आपको result आपका मिल जाएगा और आपको अच्छे पहले कुछ basic questions लेंगे, उसके बाद हम लोग सीखेंगे, कि किस तरह के questions आते हैं, यानि किस तरह के form possible है, तो सबसे पहला हम लोग NCRT कुछ basic questions करते हैं, वो देखवा, हम लोग क्या करते हैं, question number 1 की बात करते हैं, अब या question number 1 को देखो ध्यान से, अब NCRT के हम लोग बात करने हैं, वो 7.4 की बात करने हैं, और यहां से कुछ questions हम लोग करेंगे, वो देखो आप, सबसे पहला question है, कि that is, आपने जो है, integrate करना है, that is, 3x square, all okay, 3x square upon x6 plus 1 को आपने integrate करना है, ठीक है, इस portion को आपने integrate करना है, ठीक है, अभी देखो, हमको पता है, कि यह जो 3x square है, यह किसका derivative होता है, तो हमको पता है, जो 3x square होता है, यह derivative होता है, xq का, तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे, यह तो हम लोग 3x square को as it is लिख देंगे, यह जो 6 है, 6, x to the power 6 से, इसको इसे लिख सकते हैं, x3 का whole square, इसको हमने क्यों ऐसा लिखा क्योंकि हमको पता है क्योंकि यह जो 3x² है किसका derivative होता वो xq का derivative होता है आरे बात समझे तो that is why हमने इसको इस form पे लिखा आपको पता है कि अगर आप इसको z मानोगे अगर आप इसको क्या करोगे z मानोगे यानि हमने जो है आपको अच्छे तरीके से substitution method के बारे में बताया है और substitution method कैसे होता है तो सबसे पहले हम लोग क्या करते है z मानते है यानि z हम लोग late मानेंगे let z is equal to xq second step क्या होता है digit by dx हम लोग calculate करते है और जब भी आप digit by dx calculate करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा 3x² उसके बद हमने आपको सिखाया है जो third step होगा हमने dx की value calculate करते है तो dx की value क्या आजाएगी that is digit upon 3x² यह आपको मिल जाएगा ठीके अभी देखो यहाँ तक clear हो गया अभी देखो आप यहाँ से तो यह जो 3x² है इसको तो हम लोग as it is लिग देगे that is digit upon 3x² यह value हमने अभी निकाली यह आपका दोनों cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा आपका that is digit upon j² प्लस 1² तो अगर आप देखो ध्यान से तो हमने आपको थोड़ी दिर पल 9 formulas के बारे में introduce करा है 9 formula के बारे में हमने आपको introduce करा है उसमें से अगर आप देखोगे तो आपको एक formula मिलेगा that is dx upon x² प्लस a² यह आपको एक format मिलेगा तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यह जो portion है यह इसकी तरह यानि इस पर based है और आपको पता है कि इसका integration क्या होता है dx upon x² प्लस a² का integration आपको पता है क्या होता है that is 1 upon a tan inverse x by a यह आपका integration होता है और प्लस c याद तो रखना ही आपने लगाना ही है तो यह अगर आपको format याद है तो हम लोग क्या करेंगे इस format का यह हम लोग यहाँ पर करेंगे ठीक है अभी देखोगा क्यासे हमको पता है कि यह जो हमारा format है यह इस format पर है अभी देखोगा ध्यान से यहाँ पर समझेगा तो जो हमारा x है वो z है यहाँ पर यानि यहाँ पर हमनों बोल सकते है x is equal to क्या ची जड़ और यहाँ जो a है आपका वो क्या है 1 है यानि a के जगह पर हमने क्या लगाना है 1 लगाना है और फिर से हमने क्या करना x यहाँ पर है और यहाँ पर क्या है j यानि x के जगह पर हमारे पास क्या है जड़ है और यहाँ पर हमारे पास a है और यहाँ पर क्या है 1 है यानि हमने क्या करना इस format का यूज का गा, that is, क्या format है, that is, 1 by A, tan inverse x by A, और लोग के यहां तक, अभी देखो, A हमने किसको माना, A हमने कितना calculate कर, A, तो यहां पे 1 upon A, दने 1 हो गया, यह tan inverse, x क्या था आपका, z था, तो आपने यहां लिख दना है, z upon A, और A की value कितनी है, 1, तो 1 तो लिखोगे नह तो यहां पे आपको मिल गया, tan inverse z, ठीक है, क्या मिल आपको, tan inverse z, और आपको पता है, कि अभी आपने, j को x q माना था, जड को आपने क्या माना था, x q, तो जो final result आया आपका, आरी बात समच, जो आपका final result आया, वो आ गया, tan inverse x q, तो यह जो है, plus c, तो यह जो आया, आपक form हमारा है, इस form से related, आप इसको ऐसी भी बोल सकते हो, कि आपने जो है, हमने यह जो question था हमारा, हमने इसको इस form पे लाने की courses करी, ठीक है, अगर लाने की courses भी नहीं करोगे आप, तो आप simple यहां पे देखोगे, कि यह जो derivative है, यह किसका derivative है, x q का derivative है, तो जब आप इसको simplify क करोगे, तो आपको यह form मिलेगा, यह form मिलेगा, और यह जो form है, किसकी तरह है, इस form पर based है, और इसका result यह आता है, तो हमने क्या करा, value रख दिया, और value रख के हमको हमारा result मिल गया, तो हमारा result क्या मिला, that is 10 inverse x q plus c, यह हमारा c है, तो यह हमने question number 1 करा, तो हम अभी क्या कर क्या रहा है, हम लोग basic questions कर रहा है, ताकि हमको जो formula है, वो हमने याद हो जाए, ठीक है, चलो, यह तो question number 1 की बात हो गई, अब हम लोग क्या करते है, कुछ और questions लेते है, like हम लोग question number 2 की बात करते है, अभी देखा अब ध्यान से, question number 2 है क्या, question number 2 है, that is dx upon under root 1 plus 4x square, यह question है, ठीक है, अच्छा, ध्यान से समझेगा, हमने आपको बताया था, कि आपने एक rule follow करना है, that is, you have to remove the coefficient of x square, ठीक है, आपने क्या करना है, कोसिस करना है, कि वह x square को जो coefficient वो remove हो जाए, ठीक है, यह आपने हमेसा ध्यान रखना है, ठीक है, अच्छा, क्यूं, एक बात आती है, कि ऐसा क्यूं, क्यूंकि अगर आप देखोगे ध्यान से, तो जितने भी formula हमने लिखवाएं आपको, सारी में x square coefficient क्या है, 1 है, तो that is why हमारा ये target होगा, कि हम लोग जो है, x square को जो भी coefficient है हमारा, उसको हम लोग remove करें, यह हमारा target होना चाहिए, ठीक है, तो यह अपने ध्य अब हमने 4 को हटाना है, तो कैसे हटाएंगे तो हम लोग क्या करते है, और इस इर बात समझ हमने गूना करा और 4 उपने क्या करती है, चाहिए, ऑब देखो, यह बच गया आपके बच आपके बच गया और प्लस होगा, x square, और आप को पता है, कि जो 1 by 4 है इसको आप लिख सकते हो 1 by 2 whole square ऐसा आप इसको लिख सकते हो और यह जो हमारा है यह तो x square के form पे हैं ही और यह जो है आपका under root में है ठीक है अगर आप जैसी इस चीश को देखोगे तो आपके दिमाग में एक formula strike करेगा जो 9 formula हमने आपको बताया वो आपके पर plus है और देखो यानि इसी फॉर्मिट पर यह formula है और इसका result आपको पता होना चाहिए आपको नहीं पता है तो आप solve करोगे देखके भी solve करोगे तो दीरे दीरे आपको सारे formula याद हो जाएगे ठीक है अब इसका result क्या हो देखो इसका result कैसे याद करेंगे हमने इसका result क इसका result कि यहाद हे हाग से तो अभी सब्सक्राइग अच्छा स्क्वाइर च्वार्ट और है कितना है आपके पास यहां पर यहां पर कितना है वंगर करो गें तो प्लस यह जो आया आपका फांग रिजल्ट आगया आई बात समझ में इसको जो है आप इसको और इसको और simplified form पर लिख सकते हो आपको बताते हैं आप यहां तक भी छोड़ सकते हो या आप इसको चाहो तो और इसको simplified form पर आप इसको लिख सकते हो और देखो कैसे simplified form पर इसको नो लिख सकते है देखो ध्यान से यह तो हमारे पास one by two है है ना और यह होगे हमारे पास log अच्छा अगर हम यहां पे LCM लेना चाहिए तो यह हो गया अगर हम यहां से LCM लेना compatible तो यह होगया LCM में क्या गया 4 तो यहां पे आ गया 4 X square और यह क्या हो गया हमारे पस प्लस 4 अभी देखा भी द्यान से यह तो 1 by 2 हमारे बाहर में है अच्छा हम क्या करतरों इसका भी L-SUM लेल हो गया अगर आप इसका L-SUM लोग दो यहां पर क्या हो गया 4 और इसका 4X हो गया और प्लस अंडरूट 4 लो अंडरूट 4X स्क्वार प्लस 4 हो गया ठीक है अब देखा अब आपको क्या करना है आपने एक लॉट का fórmula याद होगा और वो लॉट का basic formula क्या होता है यहां पर हम लिख देते हैं आपको log a by b का जो formula होता है वो होता है आपका log a minus log b ठीके तो हम लोग क्या करेंगे इसी formula का यूज करेंगे ठीके अभी देखो आप तो यह देखो 1 by 2 तो बाहर है आपका इसको आप रणे दो 1 by 2 रणे दो आप इसको ठीके log हो गया अभी देखो आप पूरा यह आप इसको a माल लो और इसको आप क्या माल लो मन में b माल लो आरी बात समझ में a को आप a माल लो और दूसरे को क्या माल लो बी माल लो तो अब ध्यान से log हो गया अब a यानि a वाला portion आप पूरा रख दो यह हो गया हमारा a वाला portion ठीक है log हमने क्या कर दिया A लिग दिया अच्छा minus log B अच्छा जी देखिए धान से 1 में 2 बाहर है log B, अब B कितना है आपका तो B जो है यहाँ पे आपका 4 है आरी बात समझ में आपके बी कितना आपके पास 4 है 4 A की 2 है अब आप बताओ यहाँ पे आरी बात समझ में तो यह जो portion यहाँ पे क्या हो जगा मारा है 2 अब लोग के यहाँ तक अब देखो आप ध्यान से अच्छा यह तो हो गया अमने क्या करा इसको log यह इसको मने मन में A माल लिया और इसको मने क्या माल लिया मन में B तो log A भज B का formula क्या हो that is log A minus log b तो half बहर log A होगे minus log b अच्छा बी कितना आपका 2 तो यहाँ पे आमने लिग दिया 2 तो यहाँ तक भी आप इसको expand करके छोड़ सकते हो आरी बात समझ में यह आप इसको चाहो तो और आप आगे भी proceed कर सकते हो यह आपके उपर depend करता है तो यहां तक भी आप इसको छोड़ सकते हो यह भी आपका correct answer है या अगर इसको चाहो तो आप आगे भी expand कर सकते हो मेरा उद्देश से क्या था मेरे target क्या था कि formula हो कैसे apply करना है वो आपको सिखाना यह तो होगी हमारा question number 2 अब हम लोग बात करते है question number 3 की बात करते है अभी देखो question number 3 क्या है that is आपने इंटेग्रेट करना है इसको इंटेग्रेट करना है 2-x whole square 2-x whole square और 1 है तो 1 को आप लिख सकते हो इसको आप ऐसे लिख सकते हो एक उच्छा तो सबसे पछले हमने क्या करना है यह जो पोर्षन है य्यानि जो 2-1 है इसके हम लोग जेड महां लेते है इसको क्या कर लेतين कितना होगया 2- matches . हम लोग क्या करेंगे इसको डरिवेट करेंग presentations 0 और इक्स हो गया 發現 digit जो है किसके equal आगिया minus dx के equal आगिया या इसको आप ऐसे बोलो जो dx है वो किसके बराबर आगिया minus digit के बराबर आगिया अब देखो पहला बात आपके मन में आ सकता है कि हमने ऐसा क्यों करा क्योंकि हमको formula किसका पता है that is dx upon under root z square plus a square का formula पता है तो उसकी तरह है लेकिन यहां पे जो portion इस तरह का portion है वो एक simple z के form पे है तो हम लोग कोसिज कर रहे है कि उस form पे आजाए और जैसे वह उस form पे आएगा हम लोग क्या करेंगा formula का apply कर देंगे ठीके चलो यहां तो हमने समझ लिया कि क्या करना हमारा target क्या है तो अब देखो अब धियान से अब यह जो है dx जो है यह किसके dx इसको तो क्या निकल गया minus digit तो यह minus को बाहर ले लो तो यह हो गया digit all okay अच्छा इसको हमने क्या माना था j माना था तो यह हो गया z square और यह हो होता है ठीक है अब इसका formula क्या होता है आपने याद रखना है that is log तो हो गया आपका एक्स को एक्स रख दो आप और यह पूरा जो है ना यह वाला portion इसको यहाँ पर लिख देना आपने यह होगे under root x square plus a square plus c आपने लिख देना है ठीक है चलो अब हमने क्या कर देना है अभी देख हो अब ध्याद से जो x है आपका sorry x है वह जिड यहां पर आपके दिमाग में रख लेना है जो x से क्या है आपका dhvah यहां जो ए है आपका वो क्या है? वन है यानि ए जो है आपका वो क्या है? वन है ठीक है यहां तर टेक्लिच अभी देखो result के form पर लिख दो log हो गया आपका अब X तो यहां जो X है आपका वो यहाँ पर क्या है Z है? तो यहाँ पर हमने लिखना है एक स्क्वाइर प्लस एक स्क्वाइर प्लस पूर्शन यहां पे लिख देना है यह प्लस ए यह आगया है finaly क्या करना, z की value हमने रख देनी है, यानि, जो z हमने माना था, उसकी value हमने रख देनी, अभी देखो, minus, तो log होगे हमारे पास, नऄर, अब z, z अबने किसके माना था, z अबने माना था, 2-x को, क्यों माना था, यह समझ भALK, क्योंकि हमारा target क्या था कि हमको जो 9 formula हमने पढ़े हैं उसमें से किसी ना किसी form पे आ जाए अगर form पे आ जाता है तो हमने formula apply कर देना है और हमारा answer हमने मिल जाना है ठीक है देखो जेट किसको माना था अपने 2-x को माना था तो यहां अपने रग देने 2-x और लो के प्लस ठी यह वाला portion j square plus 1 it means j अपने किसको माना था यह जो था 2-1 था इसको माना था यानि 2-x whole square plus 1 यह आप यहां पर भी छोड़ सकते हो यानि यह आपका result आ गया लेकिन अगर आप इसको चाहो तो इसको आप आगे भी expand कर सकते हो तो हम लोग क्या करते इसको आगे expand करके आपको दि log 1 by x is equal to minus log x तो आपको कुछ log की basic formula का भी knowledge होना चाहिए ठीक है क्या है log 1 by x is equal to minus log x अभी देखो अप दियांस तो यह तो है minus और इसको आप मन में मान लो x यानि minus log x के form पर है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या लिख सकते है log 1 by x all okay तो log 1 by x यानि यह जो पूरा portion है अब अगर इसको simply five करेंगे और इसको मूल क्या करते हैं तॉ हमने क्या मिलेगा log 1 upon यह तो 2-x था ही आपका प्लस जब इसको अब solve करोगे यानि x square आ गया minus 4x आ गया और यह 4 और 1 कितना हो गया 5 यानि जो final result आया आपका that is x square minus 4x plus 5 तो यह जो आया आपका न यह जो हमने लाया यहाँ पे यह हमारा final result आ गया और हमने यहाँ प्लस c को तो लिखना है अगर यह बात समझ में तो यह जो आया आपका final result आ गया ठीक है और final result क्या है आपका that is log 2 minus x log 1 upon not log 2 log 1 upon 2 minus x plus under root x square minus 4x plus 5 तो यह जो है आपका final result आया ठीक है उमिद आपको सारी बाते समझ आ रही है आ रही होंगी तो सबसे पहले आपने formula को जो याद रखना है अगर formula को याद भी नहीं रख पाते हो तो आपने बस practice करना है चलिए तो बात होगी हमारी कौन सी बात होगी हमने solve कर लिया question number 3 को अब हम लोग क्या करते है हमने क्या करना है सबसे पहले हमारे target कि हमने रिमूफ करना है 25 25 को हमने क्या करना है remove करना क्यासे remove करेंगी 枋 देखोा ठीक है तो हम यहाँ पे क्या करेंगी हम यहाँ पर थुरा space लेकर अच्छे तरिक से आपको बताते है यहां पे गिए हम लोग यहां पर क्या करेंगे 25 हम यहांë पर, क्या करेंगे अर यहां 45 से क्या करते है लिए नीचर। क्यों कि हमारा सब्सक्राइब किरहा था है कि हम को 9 जो फर्मेरा है लाना है तो उस पर लाने के लिए, और उसमें कहीं भी, X स्क्वाइर को जो कोफिसेंट है, वहाँ पे 1 है, जितने भी आप फॉर्म देखोगे, तो सारे में, X स्क्वाइर कोफिसेंट के 1 है, that is why, हमारे टारगेट बनता है, हमने करना ही है, क्योंक है यह जो 25 से यह तो 25 हो गया यह यह बहार निकल गया तंग होग ऑच है और अब ही देखो अब ध्यान से यह यह जो है आप इसको बोल सकते हो यह 3 हो गया 3 हो गया और 5 इसका बोल सकतो हुए हमारे जो फाइनल रिजल्ट आया इस थ्री बाइफ फाइब इस्क्वाइब इसको सिंप्लिफाइड फॉर्म पे यह करके लाया अभी अब यहां से देखो तो आपको यह फॉर्मुला दिमाग में स्ट्राइक करेगा और कौन सा फॉर्मुला वह देखा एक्स अपोन अंडरूट ठीक है यह तो क्लियर है कि भाइज और वाला फॉर्मूला है यह थैंग अगर अध्यान से देखो तो आपके दिमाग में यह फॉर्मुला स्ट्राइक करेगा ठीक कॉन सा फॉर्मुला है दिस ठीक सब्रिश फोन अंडर रूट ए स्क्राइर माइन आपने पता है अभी देखो अध्यान से समझेगा तो यहां जो X है यह जो X है यहां भी है यानि X is equal to X हो गया और लोके अच्छा है यहां जो A है लेकिन A के जगा पर हमारे क्या 3 by 5 है तो आपने क्या कर देना है 3 by 5 बस आपने यह एक्षेंज कर देना है ठीके चलो करके जो है आपका DX upon under root A square minus X square के format पर और इसका result क्या आता है that is sine inverse X by A इसका result आता है ठीके तो इसका जो answer होगा हमारा क्या आएगा that is sine inverse X upon X तो हमारा X ही नहीं है इसमें कोई change नहीं है तो X को X रख दो आप अच्छेंज यहां पर A क्या है 3 by 5 है तो A हो गया हमारे पस 3 by 5 और लोके यहां तक अच्छा अब क्या कर आप यह जो 5 है ना अच्छा upon 3 plus C तो यह जो आया हमारा final result आगया आई बात समझ में यह जो हमने करा यह हमारा क्या आगया final result आगया चलिए यह तो हमने कर लिया question number 4 अब हम लोग बात करते है question number 5 की ठीक है चलो हम लोग जो है question number 5 की बात करते है अभी देखो ध्यान से question number 5 क्या है वह आप देखो ध्यान स यह आपका question है, ठीक है, same procedure करना है, हमने क्या करना है, x square का coefficient remove करना, लेकिन problem यह है, कि यहाँ तो x square है नहीं, यहाँ तो x 4 है, ठीक है, लेकिन x 4 है, लेकिन उपर भी देखो, आप उपर भी क्या है, x है, यानि x जो होता है, यह x square का derivative होता है, आरी बत समझ में, x square का derivative की तरह होता है, not exactly होता है, derivative की तरह होता है, तो सबसे पहले हमनों क्या करते हैं, यह 3 है यह 3 को बाहर ले लते हैं, ठीक है, तो यह क्या बच गया हमारे बास, x बच गया, और लोगे यहां तक, अच्छा, यह देखो, यह हमारे क्या बच गया, यह तो 2 हो गया, और लोगे, अच्छा, यह जो x4 है, इसको आप लिख सकते हो, x square, whole square, इसको आप ऐसे लिख सकते हो की निया, A. एकस्क्य स्कूरइ A. अप उल्डजार प्राल क्यों हम को पता है जो एकस्क्वायर को के डेरिविटी वे वह कहीं न कहीं ऊपर में गीवण है यानि 2 x होता है लेकिन x दिया हुआ है लेकिन उसके तरह है तो that is why हमने इसको x square के form पे convert कर, अब ही देखो, rule क्या होते हैं अपने, rule आपको पता है, कि हमने x square के coefficient को remove करना है, तो यहां तो हमने x square ले लिया, लेकि नहीं पे coefficient क्या है 2, तो हमने क्या करना होगा, इस 2 को remove करना होगा, तो हम लोग यहां पे क्या करेंगे, 2 से multiply करेंगे, और 2 से हम लोग क्या करेंगे, डिवाइट करेंगे, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि same procedure है हमने form पे लाना है, ठीके, अभी देखो, ये तो 2 है, और ये 3 तो उपर था ही, ये 3 by 2 आपका बाहर आ गया, ठीके, अभी देखो, क्या बचा, x बच गया, और ये 2, 2 आपका cancel हो गया, और यहां तो dx तो है ही, ठीके, अच्छा, हम लोग ने इसको jid मानना है, किसको मानना है jid, यानि x square को हमने jid मानना है, क्यों मानना ये समझो, क्योंकि अगर, क्योंकि इसका derivative उपर में given, not exactly, बट उसके similar है काफी, ठीके, चलो, तो हम लोग क्या करते है, let, j is equal to x square हम लोग मानते है, ठीके, तो यह हो गया digit upon dx हम लोग करेंगे, तो यहां पर हमको मिल गया 2x, तो यहां से हम लोग आपको पता है कि substitution method कैसे करा जाता है, वो हमने अच्छे तरीके साथ को पिछले classes में अच्छे तरीके से explain करा हुआ, ठीके, तो यहां से जो dx निकल गया, dx square to क्या नि इसको भी आप, as it is, लिख दो आप, यानि 1 by root 2 whole square हो गया, अच्छा है, इसको आपने क्या माना था, z माना था, x square को लिख तो यह हो गया, z square, all okay यहां तक, अच्छा, यहां पर dx है, तो dx की value आपने calculate करा था, क्याची, that is digit upon 2x अपने विए value calculate करा था, तो यह x और x cancel हो गया यहां से 2 है न, यहां पर, और यह 2 है, यहां पर, यानि 3 by 4 आपका बाहर आ गया, तो अब यह देखो ध्यान से, यह जो है, आपका एक format पर चला गया, यानि 1 by root 2 whole square, और plus z square, अगर आप देखो ध्यान से, तो यह जो है, जो 9 formula हमने आपको बताए है, उसी में से किसी की तरह है, अगर आप देखो ध्यान से, तो उसमें से अगर आपको ध्यान होगा, ठीक है, अगर आपको, अच्छा, एक चीज़ हम लोग यहां पर miss कर रहे हैं, यहां पर root नहीं है, यहां से जो हमने root को remove करना होगा, यह ध्यान में रखना होगा, ठीक है, चलो, तो हम लोग यहां हमने डाल दिया है ना इस root को हम लिए यहां से करते हैं remove करते है क्यों क्योंकि question में यह root नहीं है question में क्या है root आपका नहीं है that is why इस root को हमने क्या करें यहां पर remove कर रहा है चलो अभी देखो formula कौन सा हमने apply करना है ठीक है यह हमारे पास है क्या हमारे पास है digit upon one by root two whole square plus j square यह हमारे पास given है अच्छा अब आपने है कौन सा formula आपने याद रखना है तो वह देखो अगर आपको ध्यान होगा तो हमने आपको एक formula बताया था that is digit upon a square plus x square digit upon digit upon a square plus a square तो इसका format आपको पता होगा that is one by a tan inverse x by a यह इसका format होता है तो अगर आप देखो ध्यान से तो यह जो पूरा portion है यह इस पर based है यानि इसकी तरह है यानि digit upon a square plus digit upon a square plus x square यह format पर है और लोग कि यहां तक तो देखो ध्यान से तो यह जो आपका a है वो कि यहां पर कितना अब आपने क्या कर देना है इस फॉर्मिट पर जो आपका रिजल्ट है यह वाला one by a tan inverse a इस पर आपने set कर दे रहा है ठीक है चलो हम लोग क्या करते हैं अब finally जो हम लोग उसको रख देते हैं तो हमारा final हमको result मिल जाएगा ठीक है हम तोड़े यहां पर erase कर रहे है आपको चलो यहां से हमने आपने क्या लेना है जेड और जेड की वैलू कितनी थी अगर आप देखो ध्यान से तो जेड किसको आपने माना था जेड आपने माना था एक स्क्वाइर को तो यहां पर आगया आपका यहां पर आपका फाइनल रिजल्ट आया और फाइनल रिजल्ट कितना है आपका that is root 2 tan inverse root 2 x square यहां तक किसका रिजल्ट आया देखिए ध्यान से हमने केवल इसकी बात करा भी हमने अभी 3 by 4 को हमने कुछ नहीं करा हमने 3 by 4 को भी ध्यान में रखना होगा ठीक है क्योंकि हमने केवल इंटिग्रेट करा हमने केवल फार्मूला पर आपका आरी बात समझ भी है अच्छा यहां तक तो क्लियर हो गया अब हमने जो है इसको 3 by 4 से फाइनल रिजल्ट आएगा आपका that is 3 upon 2 root 2 ठीक है 10 inverse root 2 x square तो यह जो आया आपका है ना यह 10 inverse root 2 x square और प्लस ही आप लगा तो यह जो आया आपका final क्या आया है result आया ठीक है चले यह तो हमने solve कर लिया ठीक है कौनसा number था यह question number हमारा था 5 ठीक है अब हम लोग बात करते है question number 6 की बात करते हैं चलिए हमने 5 तक समझ लिया question number 6 की बात करते हैं question number 6 क्या है वो हम लोग पहले समझते हैं question number 6 है आपका that is x square upon 1 minus x to the power 6 x square upon 1 minus x to the power 6 अभी देखो ध्यान से तो ये आपको idea मिल जाएगा कि इसको जो है आपको x to the power 3 का square लिखना है क्यों कि उपर क्या है x square है तो x square जो होता है यह जो है जब किसका derivative x square जो है किसका derivative है तो यह x cube का derivative है x cube का derivative stand for जब भी आप x cube को derivative करोगे तो वो क्या मिलेगा 3 x square मिलेगा हम लोग जो coefficient की बात नहीं कर रहे हैं तो यह वाला जो portion and x square की बात करें तो यहां तो यह clear होगा हमको, इससे हमको idea मिल गया, कि हमने 6 को cube के form पर तोड़ने है, यानि cube को हम लोग जो 6 है, इसको बोग ऐसे लिखेंगे, that is x cube whole square, इसको बोग इस form पर लिखेंगे, क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमको यह idea मिल गया, कि उपर में क्या है, x square है, और x square जो होता है, x cube का derivative की तरह होता है, that is why हमने ऐसा करा, चले यहां तक हमने समझ लिया, अब यह आप देखो, अब हमने क्या करना, इसको जेड माना, अब देखो जान से जब basic rule हो गया न, किसका कौन सा rule, substitution method का जो rule हो गया, वो हमने फॉलो करें, तो इसको हमने क्या करना, तो let z is called to x cube, क्यों माना, क्योंकि इसका derivative यहां पर है, अच्छा, जब z मान लिखेंगे, second step क्या होता है, हमने digit भी dx calculate करना होता है, तो यह क्या होगे, 3x square होगे, फिर हमने dx calculate करना होता है, तो dx की value कितनी आगई, that is digit upon 3x square, यह आगया आपका, ठीके, अभी देखो, यहां तक clear है, all okay, अभी देखो, तो यह तो था हमारा x square, अच्छा, इसको हमने क्या माना, z माना था, तो यह होगी हमारा 1 minus z square, अच्छा, और dx की जो value है, वो आपने कितना calculate करा, that is digit upon 3x square, यह अपने value calculate कर, और लोग के यहां तक, अभी देखो, तो यह जो x square है, और यह जो x square ही cancel होगे, क्या बचा आपका 1 by 3 है ना, तो 1 by 3 को आप बहार ले दो, अच्छा, अभी देखो आप ध्यान से, अब यह जो है, आपका किस की तरह है, यानि किस formula पर ही जा रहा है, अच्छा, 1 को आप minus x square, तो आपको ध्यान में लाना कि क्या है, इस तरह का कोई formula है, तो अगर आपको ध्यान होगा, तो इस तरह के हमने 9 formulas आपको total बताई हुए है, तो यह जो formula है, इसका जो result है, वो क्या होगा, that is 1 upon 2a, ठीक है, क्या होता है, 1 upon 2a log a plus x upon a minus x होता है, ठीक है, क्या होता है, 1 by 2 2a log a plus x upon a minus x होता है, यह result आता है, ठीक है, अभी देखो, ध्यान से समझेगा, यहां तक आपको समझ आया होगा, कि हमने क्या करा, क्यों करा, the most important thing क्यों करा, यह आपको समझना बहुत important होता है, कोई बेच्टेप होता है, तो क्यों होता है, अभी देखो, यह जो a है आपका वो क्या है, यहां पर a की value कितनी है, आपकी 1, all okay, यहां जो x है आपका वो किसके बराबर है, z के बराबर है, तो यहां x की value क्या है, आपका जड, all okay यहां तक, अच्छा, हमने करना कि इस formula पर हमने पहले रख देना है, चलो, क्या है, 1 by 3 तो है हमारे पस, यह ध्यान में आपका जिड है अच्याद आपने किसको माना था डिड आपने माना था ex q को जैड आपने किसको माना था ex q bert हो यह askupon फिर a from x तो a to 1 है और x कर जहांठी has Breaded and गले का hij और editors equ UK यह यह जो आया यह का final result अब यह देखो आप यहां तक ठोर सकते हैं या आप स्को लिख सकते हो तो यह आपका जो आया final result आया आरे बात समझे तो यह हमने क्या करा question number 6 करा solve करा अब हम बात करते है question number 7 की ठीक है अभी देख़वा question number 7 क्या है that is हमने integrate करना किसको integrate करना है that is x minus 1 upon under root x square minus 1 को हमने integrate करना है ठीक है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे दोनों को separate करेंगे है ना it means हमने जो है सबसे पहले x upon under root x square minus को एक तरफ करना है फिर minus 1 upon under root x square minus को हमने क्या करना है एक तरफ करना है ठीक है तो एक तरह से हमने यहां पर क्या करा अब बात आती है कि हमने यहां पर इसको सेपरेट करा तो सेपरेट करने के पीछे मेरा क्या लॉजिक था है यहां पर logic 10 separate करने का, इह बात समझ आई आपको, अभी देखवा, अब हमने क्या करना है, दोनों को solve करना, तो हम लोग इसको क्या करते हैं, इसको एक वाला portion है, इसको हम लोग I1 consider कर लेते हैं, और इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, I2 consider कर लेते हैं, और लोग के, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, I1 को क्या करेंगे, solve करेंगे, यानि यह वाला portion है, फर्स्ट वाला पार्ट है, इसको हम लोग कैसे solve करेंगे, वह देखवा, यानि X upon under root X square minus 1 है, हमने इसको क्या करना है, इंटेग्रेट करना है, अब देखो कैसे इंटेग्रेट करना है, त ठीक है क्यों जिट कंसिडर करते है क्योंकि इसका डेरिवेटिव यहाँ पे है तो that is why हमने यहाँ पे करके इसको जिड मानेगे ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं माल इतने है कि let z is equal to x square minus 1 इसको हमने जिड माल लिया ठीक है अच्छा जब हमने जिड माल लिया तो आपके पता portion इसको अपने क्या माना था डी जड माना था तो यह हो गया हमारा root z अच्छा यह देखवा यह dx था तो dx की value अपने यहाँ पे कितनी calculate करें that is dj upon 2x यहाँ पे आपने calculate कर रहा था all okay अभी देख़ो यह x और x आपको cancel हो गया तो क्या बच आपके बस 1 by 2 अपने बाहर निका और लोग के यहां तक अच्छा आपने एक rule पढ़ा होगा integration का जो basic rule होता है that is अगर हम लोग x to the power n के form पे है तो इसको कैसे solve करते है x to the power n plus 1 upon n plus 1 हम लोग क्या करते है solve करते है तो यह थो होगी हमारे 1 by 2 side में है और लोग के यहां पे हमारे क्या है 1 by 2 और यह जो है इसको कै क्या से solve करते हैं x to the power 1 वाले concept पर solve करते है यानि into z यानि z to the power minus n plus 1 sorry n plus 1 upon n plus 1 और लोग के यहां तक अभी देखो आप तो अभी हम लोग जो है केवल यह वाला पोर्सन है यानि यह फर्स्ट पोर्सन इसको हम लोग सॉल्व करते है ठीक है अच्छा यह देखो 1 by 2 तो है हमार इसको हमने इसको यह मिला और जैड आपने kis को माना था तो जैड जो है आपने यह जो पॉर्शन आपका X2-1 इसको आपने Z माना था यानि एक पॉर्शन जिसको हमने इंटेग्रेट करा तो हमको result मिल गया इसका जो फॉर्म है यानि इसको जब हमने इंटेग्रेट करा तो हमको answer क्या मिला that is under root x square minus 1 हमको एक portion मिल गया यानि जो first वाला portion था यानि जब हम लोग इसको integrate करेंगे यानि आई वन को integrate करेंगे तो हमको ये portion मिल गया अब हमने क्या करना second वाले part को integrate करना it means we have to integrate i2 हमने i2 को क्या करना integrate करना अभी देखवा तो अगर आपको ध्यान होगा तो हमने आपको 9 formula बताया जब हमने आज क्लासे start कराता है तो यहां पर हमने आपको total में starting में 9 formula बताया तो 9 formula वैसे इस formula का आप notice करो कौन सा formula है that is dx upon under root x square minus a square तो इस formula पर आप focus करो और इसका हमने आपको result बताया इसका हमने आपको result बताया था that is log आपने लिख देना है पहले फिर आपने क्या कर देना x लिख देना है फिर plus और यह वाला जो portion इसको आपने as it is लिख देना है that is under root x square minus a square जो है इसको आपने as it is लिख देना है plus c का form पर ठीक है अभी देख़गा तो अब हमने क्या कर देना है यहां पर इस format पर रख देना है x square minus a square तो a यहां पर कितना है यह तो x तो x है आपका लेकिन a कितना है 1 है आपका तो यहां पर होगी हमने 1 रख दिया ठीक है तो यह जो हमारा है second part का answer आगया c ठीक है अब देखो first part कितना है था आपका that is under root x square minus 1 यह first part आपका और उससे बीच में क्या था minus तो minus लगा दो आप और second part यह था आपका that is log x plus under root x square minus 1 plus c तो यह जो आए आपका final result आए आरी बात समझ में यह क्या है आपका final result आगया चलिए तो हमने solve करा question number 7 है ना अब हम लोग question number 8 की बात करते है ठीक है अभी देखो question number 8 क्या है ठीक है अभी देखो ध्यान से आपके तो सबसे पहले आपने क्या करना है खुद से पहले try करना है 8 number को question क्या आपका that is x square है upon under root ठीक है अब देखो इसको हमको solve करने का approach मेरा क्या होगा तो हमको पता है कि जो x square है यह यह x cube का derivative है है ना not exact derivative है लेकिन उसके similar है यान कोफिसेंट के वहले difference है ना ऐसे तो derivative है उसका तो हमने जो है इसको x6 को क्या करना है हमने x cube को फॉर्म पर एक्स्प्रेस करना है इसको हम लोग x6 है इसको हम लोग x to the power 3 का whole square के form पर हम लोग लिख देंगे ठीक है अच्छा इसको कि अप लिख दो कोई problem है यानि aq square लिख दो ठीक है चलो यह तो होगी बात अच्छा अब हमने क्या करता है इसको z हम ले लेना है इसको में क्या करना है जेड तो लेट जेड इसको क्या होगी एक्स क्यू और लोग यहां तक फिर पता है आपने क्या करना होता है डेरिवेट करना होता है यानि डेरिवेट करना होता है तो एक्स क्यू क्यू क्या करना होता है तो फिर हमने क्या करना होता है d x calculate करना होता है तो d x की value किती नहीं आ जाएगा d z upon 3 x square यहां तक हमने समझ लिया अभी देखाओ यह तो x square था आपका इसको आपने क्या माना था j माना था तो आप j square के form पे इसको लिख दो इसको जो aq था इसको आप as it is रने दो यह x square x square cancel हो गया तो यहां पे जो 1 by 3 है अक्सर क्या होता है यह वाले जो portion आता है इसको अक्सर मिस कर देता तो इसका अपने ध्यान में रखना है चलो अब अभी क्या बचा हमारे पाश digit upon gild square plus aq whole square यह हमारे बस बस गया अभी देखो की ध्यान से तो यह जो format है आपका यह किस की तरह है यह जो format है आपका यह formula आपने पढ़ा होगा that is dx upon x square plus a square पर है अच्छा यहां पर root भी है तो root को भी हमने यहां पर लेकर ही चलना है तो यह जो formula अगर आपको ध्यान होगा काफी याद करना काफी असान है सबसे पहले क्या होते है log आपने लिख देना होते है फिर ए x लिख देना होते ہے और यह जो पूरा format है नीचे वाला यह आपने लिख देना होते है तो यह formula याद करना भी काफी असान है अगर आप practice कर ली ना धो तीन बार तो अच्छे तरह किसे आपने याद हो जाएगा चलो यह तो हमने फॉर्मॉलर लिग दिया अब हमने क्या करता है वैलू रख दीने की मत और कुछ नहीं करना हमने जो है फाइनली वैलू रख दीने अब देखो वैलू कैसे रखेंगे वह तोड़ा हमनों सीख लेते हैं अब जो A square है याणी यह जो है आपका यहाँ पर A किसके बराबर ए ? A起o के बराबर है तो यह जो A है आपका वह किसके बराबर है? A q के बराबर यह था अपने थोड़ा ध्यान में रखना है अच्छा फॉर्मिट क्या होता है त्स log हो गया एक्स अब यहाँ पर जूडL gry और च् समझ भी और Z क्या है that is XQ है यहां पर क्या आपका XQ है तो अब बताओ अब ध्यान से समझेगा इसको हम फिर से रिपीट करते है ठीक है इस चीज को हम फिर से रिपीट करते हैं ध्यान से यहां पर हमने क्या करना X स्क्वाइर चाहिए हमको यानि और हमको एकिसके बराबर है जेट के बराबर है और हमको एक स्क्वाइर चाहिए वो किसके बराबर है जेट के बराबर है तो G boiled माना था तो होगा ना यानि कितना निकल जागा x2 यानि यहां पर हमने क्या रख देना x2 और लोके यहां तक अच्छा फिर क्या है यहां पर a2 अब देखो ए आपने किसको मानत है aq को मानत है तो जब a3 का आप स्क्वाइर करोगे it means आपको आपको आया आपको यह क्या मिला आपको फाइनल रिजल्ट मिला रिजल्ट क्या है फाइनल आपको लॉग x3 प्लस अंडरूट x6 प्लस a6 लेकिन जो हमने थोड़े दिर पहले बताया था जो हम लोग अक्सर मिस कर देते हैं वहां जो हमारा हमने जो इस पॉर्षन को फॉक्स करते हैं और यह पॉर्षन अक्सर जो होता है अक्सर विद्यारतियों में देखे हुए है कि यह पॉर्षन क्या करते बचे छोड़ देते हैं लेकिन हम लोग इसको लेके चलेंगे तो यह जो आया हमारा फाइनल रिजॉट आ गया तो यह हमने कोर्षन नंबर सॉल्फ करा यह इस एट नंबर हमने कोश्व करा ठीक है अब लोग क्या करते है कोर्षन नंबर 9 की बात करते ऑब देख कोश्यक्त नंबर 9 कि वह देखना के आप सेख स्क्वार एक अपॉन अंडरूट टैन एक्स स्क्वार प्लस फूर और फूर को आप लिख सकते हो यहां पर टू स्क्वार अच्छा अब देखो अपर अपर में और इसको आपने क्या माना तो अपने जेड माना तो अंडरूट क्या हो गया यह जेड स्क्वार हो गया और प्लस टू का स्क्वार ही आपके पास अब अच्का अच्छ एक्स था इसकी वैल्यु अपने कल्कुलेयट कर लिए डिजीग अपने स्क्वार गया डिजेट अपने स्क्वार प्लस टू इसक्वार क्वार पऊ अच्वार ऑफ जब यह बच गया तो अब ध्यान से देखो अपने आपने जो फॉर्मूला लिखा होगा यह अब यह जो है किस फॉर्मूला से मैच कर तो अगर आप देखो के ध्यान से तो यह एक फॉर्मूला हमने आपको बताया था है अभी देखो यह जímt है वह यह आपका जैपला जरीड़्मूला से यह उल्म मनें इसको बशने यह था को डाता थाता लोग में हमारे पास विए तो under root 10 square x plus 4 हमने कुछ नहीं कर रहा है हमने value रग दिया z का जो हमने सुरू है जो z को माना था हमने उसकी हमने value रग दिया ठीक है